दोस्तों, खीरा एक ऐसी फसल है जिसकी खेती साल भर की जा सकती है। खीरा मुख्यतः सलाद के रूप में उपयोग होता है और जो किसान खीरे की खेती करते हैं वो इस फसल से अच्छा मुनाफा भी कमाते हैं। दोस्तों, आज मैं खीरे की उन्नत खेती के बारे में बात करूंगा, किस तरह से खीरे की खेती टपक सिंचाई पद्धति, Mulching और Staking की सहायता से की जा सकती है। इसके अलावा खीरे में लगने वाले प्रमुख रोग कौन-कौन से हैं, कौन, कौन-कौन से प्रमुख कीट हैं जो खीरे की फसल को प्रभावित करते हैं, और साथ ही हम चर्चा करेंगे कि खीरे की जो फल है वो कड़वा क्यों हो जाता है, इसमें कड़वाहट क्यों हो जाती है और इसका निदान क्या है। इसके अलावा भी खीरे में जो कुछ और समस्याएं आती हैं, जैसे कि खीरे के जो फल हैं वो टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं, ये किस कारण से होते हैं और इसका क्या निदान है। और सबसे प्रमुख बात, क्या खीरे की खेती हमें ओपन फील्ड कंडीशन यानी कि खुले खेत में करनी चाहिए या फिर ग्रीन हाउस में करनी चाहिए, आज इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर केशव चंद्र राजहंस पुनः उपस्थित हूँ आपकी सेवा में एक उपयोगी जानकारी के साथ। दोस्तों, खीरा की जलवायु की यदि बात की जाए तो खीरा गर्मी पसंद करता है। यदि ठंड अधिक बढ़ जाए तो खीरे की जो पैदावार है वो घट जाती है। तापमान की यदि मैं बात करूं तो खीरा 20 से 25 डिग्री तापमान के मध्य बहुत ही अच्छी उपज देती है, इसमें ग्रोथ भी अच्छी आती है। लेकिन तापमान यदि 15 डिग्री सेंटीग्रेड से कम हो जाए तो खीरे की बढ़वार रुक जाती है। दोस्तों, यदि गर्मी के दिनों में गर्म हवा चले, तापमान अधिक तेज हो तो ये खीरे के जो फूल है वो झड़ने लगते हैं। जब तापमान अधिक हो तो खीरे में परागण की भी समस्या आती है, जिससे खीरे की उपज प्रभावित होती है। दोस्तों, खीरा के फसल को लगाने के सही समय की यदि बात की जाए तो जैसा मैंने कहा था, खीरे की खेती वर्ष भर की जा सकती है, परंतु खीरा लगाने का जो सबसे उपयुक्त समय है वो जनवरी से लेकर अप्रैल तक है। और इसके अलावा बरसात में किसान जून जुलाई में भी खीरे की रोपाई कर सकते हैं। दोस्तों, यदि बीज दर की बात की जाए तो प्रति हेक्टेयर खीरे की दो से ढाई के जी बीज दर की आवश्यकता होती है। लेकिन मैं किसान भाइयों को सलाह दूंगा कि बीज को लगाने से पहले किसान भाई खीरे की बीज का बीज उपचार यानी कि सीड ट्रीटमेंट आवश्यक रूप से करें। इसके लिए किसान भाइयों को चाहिए कि बाविस्टीन का दो से ढाई ग्राम को एक लीटर पानी में घोल बना ले और करीब एक के जी बीज को उसमें करीब 20 मिनट तक डुबो के रखें। उसके बाद बीज को छांव में सुखाएं, उसके बाद बीज को खेतों में लगाएं। इसके अलावा किसान भाई ट्राइकोडर्मा नाम की दवा से भी बीजों का बीज उपचार कर सकते हैं। ट्राइकोडर्मा से बीज उपचार करने के लिए एक केजी बीज को हल्का गीला कर ले, फिर उसमें 6 ग्राम ट्राइकोडर्मा छिड़क कर बीज में अच्छी तरीके से मिलाएं। दोस्तों, खीरे की उन्नत किस्मों की यदि बात की जाए तो जापानीज लॉन्ग ग्रीन, पॉइंसेटी, पूसा संयोग जैसी किस्में हमारे किसान भाई खेतों में लगा सकते हैं। इसके अलावा आजकल बहुत सी प्राइवेट कंपनियों की भी अच्छी किस्में आ गई है जिसे हमारे किसान भाई लगा सकते हैं, जिससे अधिक उपज हमारे किसान भाई प्राप्त कर सकते हैं। खीरे की फसल लेने के लिए यदि खेत की तैयारी की बात की जाए तो पहले इसमें हमें कि खेत की एमबी की सहायता से दो से तीन बार अच्छी गहरी जुताई कर ले और हर जुताई के बाद पाटा चला दे ताकि खेत जो है समतल हो जाए। खीरे की रोपाई के लिए जो सबसे उत्तम विधि है वो मेड़ नाली पद्धति है, रिज फरो मेथड है। आप देख सकते हैं यहाँ किसान के द्वारा मेड़ नाली पद्धति से खेती की जा रही है खीरे की। इसके लिए आप देख सकते हैं कि ये जो मेड़ जो है, ये करीब एक मीटर चौड़ा मेड़ बनाया गया है और करीब इसे ज़मीन के स्तर से, ज़मीन के लेवल से करीब 25 सेंटीमीटर ऊंचा बनाया गया है और दोनों मेड़ के बीच में ये करीब एक मीटर की नाली दी गई है। तो इस तरह से आपको एक मीटर चौड़ा बेड बनाना है और एक मीटर चौड़ी नाली देना है। चाहे तो आप अपनी आवश्यकता के अनुसार इस नाली को करीब आप 25 सेंटीमीटर से लेकर 50 सेंटीमीटर के मध्य रख सकते हैं। लेकिन ये जो मेड़ है, आपको करीब एक मीटर चौड़ी मेड़ बनाना है यदि आप टपक सिंचाई पद्धति से खीरे की खेती करना चाहते हैं। तो खेतों में मेड़ बनाने के बाद आपको टपक सिंचाई पद्धति खेतों में इंस्टॉल करनी है। इसके लिए आपको ये जो दिख रही है लेटरल बिछानी है, हर मेड़ में आपको एक लेटरल देना है और ये जो लेटरल है ये भी अलग अलग कैपेसिटी की आती है। आपको करीब दो लीटर पर आवर वाली क्षमता वाली लेटरल देना है खेतों में, ताकि ये खीरे की सही तरीके से सिंचाई हो सके। दोस्तों, टपक सिंचाई पद्धति से यदि हमारे किसान भाई खीरे की खेती करेंगे तो जो खीरे की जो गुणवत्ता होगी वो बेहतर होगी और ये टपक सिंचाई पद्धति के माध्यम से किसान भाई फर्टिगेशन भी दे सकते हैं, जिससे कि पौधे की बढ़वार अच्छी होगी, उपज अच्छी आएगी। और ये टपक सिंचाई पद्धति की एक खासियत और है कि इससे हमारे किसान भाई 70 से 80 प्रतिशत तक पानी की बचत कर सकते हैं। और ये इस पद्धति में जो खरपतवार निकलते हैं वो भी कम संख्या में निकलते हैं। पौधों की बढ़वार अच्छी होती है, पौधों की उपज अच्छी आती है, पौधों से जो उपज निकलती है उसकी गुणवत्ता भी टपक सिंचाई में बेहतर होती है। खीरे की अच्छी उपज प्राप्त करने के लिए हमें खीरे की फसल में पर्याप्त मात्रा में उर्वरक और खाद देना आवश्यक है। इसके लिए हमारे किसान भाइयों को चाहिए कि खेत तैयार करते समय करीब 20 से 25 टन गोबर की सड़ी हुई खाद खेतों में डालें या फिर करीब दो टन वर्मी कंपोस्ट प्रति हेक्टेयर की दर से खेतों में डालें और साथ ही नाइट्रोजन करीब 55 केजी, फास्फोरस 25 केजी और पोटेशियम 25 केजी प्रति हेक्टेयर की दर से खेतों में डालें। दोस्तों, जितनी मात्रा में मैंने नाइट्रोजन आपको बताया उसे तीन बराबर भागों में बांट ले। पहला भाग आप खेत तैयार करते समय डालें, नाइट्रोजन का दूसरा भाग आप बीज की बुआई के 30 दिन बाद डालें और तीसरा नाइट्रोजन का भाग आप बीज की बुआई के 45 दिन बाद खेतों में डालें। दोस्तों, यदि आप खीरे की खेती टपक सिंचाई पद्धति के माध्यम से कर रहे हैं तो आप अपने खेतों में फर्टिगेशन की सहायता से खाद को दें। फर्टिगेशन के लिए आपको घुलनशील खाद की आवश्यकता होगी। इसके लिए आपको चाहिए कि 19 19 19 करीब 55 के जी, तेरह पैंतालीस जीरो करीब डेढ़ सौ के जी, इसके अलावा आप बारह इकसठ जीरो करीब नौ के जी और यूरिया दो सौ पचहत्तर के जी प्रति हेक्टेयर की दर से आपको खेतों में डालना है। और ये जो जितनी मात्रा में मैंने खाद आपको बताई है इसको आपको स्प्लिट डोज में डालना है। इसको आप 15 से 18 बराबर बराबर मात्रा में बांट ले और हर हफ्ते आपको फर्टिगेशन के माध्यम से ये घुलनशील खाद आपको खेतों में डालना है।
दोस्तों, खीरे में यदि स्पेसिंग की बात की जाए तो यदि आपने एक मीटर चौड़ा बेड बनाया है तो आप कतार से कतार की दूरी 60 सेंटीमीटर रखें और पौधे से पौधे की दूरी भी 60 सेंटीमीटर के आसपास रखें। आप देख सकते हैं कि यहाँ एक मीटर चौड़ी बेड बनाई गई है और खीरे को दो कतार में लगाया गया है करीब 60 सेंटीमीटर की दूरी में। दोस्तों, खीरे में यदि सिंचाई की बात की जाए तो यदि आप टपक सिंचाई पद्धति से खीरे की खेती कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूँ, खीरे को नमी पसंद है। आप पौधे के जड़ क्षेत्र के आसपास नमी बनाए रखें। इसके लिए आपको चाहिए कि टपक सिंचाई पद्धति को आप हर दिन करीब एक से दो घंटा तक खेतों में चलाएँ। यदि आप खीरे की खेती बरसात में कर रहे हैं, जून जुलाई में कर रहे हैं, तो आप सिंचाई से ज़्यादा आपको ज़रूरत है कि खेतों में निकासी की व्यवस्था सुनिश्चित करें। दोस्तों, खेत में मेड़ तैयार करने के बाद आपको पॉलीथीन मल्च बिछाना है। ये जो आप मल्च देख रहे हैं ये सिल्वर पॉलीथीन मल्च है, करीब 25 माइक्रोन की मल्च है। आप देख सकते हैं इस मल्च की खासियत ये होती है कि ये बाहर से चमकीला होता है, सिल्वर कलर का होता है और अंदर से ये काले रंग का होता है। ये मल्च जब आप अपने खेतों में बिछाएंगे, इसकी Mulching करने, जब आप खीरे की Mulching करेंगे तो इसके बहुत से फ़ायदे हैं। सबसे पहला जो फ़ायदा है कि ये खेत में खरपतवारों को नहीं आने देगा, आपके पौधों को खरपतवारों से बचाएगा। दूसरा, ये नमी का संरक्षण करेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मल्च, ये मल्च के अंदर से ये टपक सिंचाई पद्धति गई है जिसके माध्यम से खेतों की सिंचाई हो रही है। तो ये जो नमी है, यह वाष्पीकरण के द्वारा जो नमी का लॉस होगा उसे ये मल्च रोकेगा, पौधों को खरपतवारों से बचाएगा। और इसके अलावा इसके और भी फायदे हैं, जैसा कि ये जो सिल्वर पॉलीथीन मल्च है ये दिन के समय चमकदा चमकता है, जिससे कि पौधों को अतिरिक्त प्रकाश मिलता है प्रकाश संश्लेषण के लिए। और दिन के समय जो भी पत्तियों के रस चूसने वाले कीट हैं वो पौधों को अटैक नहीं करते हैं। इसके अलावा जब आप अपने खेतों में मल्च को बिछाएंगे तो पौधों के जड़ों का विकास भी बेहतर तरीके से होता है। खीरे से अधिक उपज प्राप्त करने के लिए खीरे में Staking यानी कि सहारा देने की आवश्यकता होती है। इसके लिए आप देख सकते हैं कि ये बांस की बल्लियों के अलावा सूतली और नायलॉन की रस्सी का उपयोग किया गया है और ये बांस की बल्लियां करीब एक मीटर की दूरी में दी गई हैं। और आप देख सकते हैं कि फिर ये नायलॉन की रस्सी यहाँ पे दी गई है और फिर ये पतली सूतली को जिग जैग बांधा गया है। आप देख सकते हैं कि करीब ये तीन कतार में नायलॉन की रस्सी को दिया गया है करीब डेढ़ फीट की दूरी में। और फिर ये पतली धागे जो दिख रही है आपको, ये जिग जैग बांधा गया है। इससे ही खीरों में बढ़वार होने लगे। आपको चाहिए कि आप खीरों को धागे में हल्का लपेट दे, फिर ये खीरे जो है सहारा लेके अपने आप बढ़ने लगते हैं। खीरे में नर पुष्प अधिक संख्या में निकलते हैं। खीरे के पौधे जब दो पत्ती की अवस्था में हो, टू लीफ स्टेज में हो, तब खीरे में इथेफोन यानी कि इथरल नाम के हार्मोन का 300 सौ एम जी एक लीटर पानी में घोल बनाकर पूरे पौधे में छिड़काव करने से मादा पुष्प अधिक संख्या में निकलते हैं।
खीरे में लगने वाले कुछ प्रमुख कीटों की यदि बात की जाए तो रेड पंपकिन बीटल खीरे में लगने वाला एक प्रमुख कीट है, जो खीरों की कोमल पत्तियों को खाता है, फूल को खाता है। इसके रोकथाम के लिए किसान भाइयों को चाहिए कि 30 एम एल क्लोरोपायरीफॉस प्लस साइपरमेथ्रिन नाम की दवा का करीब 15 लीटर पानी में घोल बनाकर पूरे पौधे में सही तरीके से छिड़काव करें। अलावा खीरे में लगने वाला एफिड भी खीरे का एक प्रमुख कीट है, जिसे माहू कीट के नाम से जाना जाता है, जो पौधों की पत्तियों से रस चूस के पौधों को कमज़ोर बना देता है। इसके रोकथाम के लिए हमारे किसान भाइयों को चाहिए कि इमिडाक्लोप्रिड नाम की दवा का करीब तीन एम एल दस लीटर पानी में अच्छी तरीके से घोल बना ले और पूरे पौधे में अच्छी तरीके से छिड़काव करे। खीरे में लगने वाले कुछ प्रमुख रोग की यदि बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि ये जो है ये एंथ्रेक्नोज डिजीज है। इसमें पत्तियों में आपको पीले धब्बे दिखाई दे रहे हैं। ये इस रोग की रोकथाम के लिए किसान भाइयों को चाहिए कि डायथेन एम पैंतालीस नाम की फफूंदनाशक का करीब एक लीटर में तीन ग्राम घोल बना के पूरे पौधे में छिड़काव करें। दोस्तों, खीरे में लगने वाला एक प्रमुख रोग पाउडरी मिल्ड्यू चूर्णी लासिता है। चूर्णी लासिता में पौधे की पत्तियों के ऊपर सफ़ेद पाउडर नुमा आकृति दिखाई देती है, जो पूरे पौधे के पत्तियों को कवर कर लेता है। इस रोग की रोकथाम के लिए हमारे किसान भाइयों को चाहिए कि सल्फर बेस्ड फंगीसाइड, ऐसा फंगीसाइड जिसमें सल्फर हो उसका उपयोग करना है, जिसमें सल्फेक्स प्रमुख फफूंदनाशक है। इसका उपयोग हमारे किसान भाई पाउडरी मिल्ड्यू की रोकथाम के लिए कर सकते हैं। सल्फेक्स की करीब दो ग्राम एक लीटर पानी में आप अच्छी तरीके से घोल बनाकर पूरे पौधे में छिड़काव करें। दोस्तों, खीरे में लगने वाला एक प्रमुख रोग डॉर्नी मॉल्ड्यू भी है। इसमें भी चूर्णी लासिता की तरह पौधे के निचले सतह पर सफ़ेद पाउडर नुमा आकृति दिखाई देती है, जो कि एक फफूंद जनित रोग है। इस रोग की रोकथाम के लिए हमारे किसान भाइयों को चाहिए कि कॉपर बेस्ड फंगीसाइड, जिसमें प्रमुख रूप से डायथेनम पैंतालीस है, उसका करीब दो से तीन ग्राम एक लीटर पानी में अच्छी तरीके से घोल बना ले और पूरे पौधे में छिड़काव करे। लगने वाला एक प्रमुख रोग मोजेक है, जो कि वायरस के द्वारा होता है और ये वाइट फ्लाई यानी कि सफ़ेद मक्खी और एफिड के द्वारा फैलता है। इस रोग की रोकथाम के लिए हमें इन कीटों का रोकथाम करना आवश्यक है। इस इन कीटों की रोकथाम के लिए हमारे किसान भाइयों को चाहिए कि तीन एम एल इमिडाक्लोरपीड का करीब दस लीटर पानी में अच्छी तरीके से घोल बनाकर पूरे पौधे का में छिड़काव करें और ये छिड़काव आपको हर 10 से 12 दिन के अंतराल में करना है। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि खीरे जो हैं वो कड़वे हो जाते हैं, जिस कारण से खीरों का सही मूल्य बाजार में नहीं मिल पाता है। खीरे के कड़वे होने के पीछे जो सबसे प्रमुख कारण है वो खीरे में पाए जाने वाला एक फाइटोकेमिकल है, जिसका नाम कुकुरबिटेसिन बी और कुकुरबिटेसिन सी है। दोस्तों, ये जो कुकुरबिटेसिन है ये कुछ कारणों से पौधे में अधिक मात्रा में सिक्रीट होता है। टेसिन है, पौधे में को जब स्ट्रेस कंडीशन मिलता है तब ये पौधों में अधिक मात्रा में सिक्रीट होते हैं। कुछ स्ट्रेस कंडीशन जो खीरों में प्रमुख रूप से देखी गई है, यदि आप खीरों की सही तरीके से सिंचाई नहीं करेंगे तब ये खीरों में कड़वापन आता है।
और खीरे में हमेशा बैलेंस फर्टिलाइज़र, जितनी मात्रा में मैंने आपको खाद की सिफारिश खीरों में की है वो आपको डालना है। खीरे में अतिरिक्त खाद आपको नहीं डालना है। यदि आप खीरे में अधिक मात्रा में केमिकल खाद का भी उपयोग करेंगे तो खीरों में कड़वापन आ जाता है। इसके अलावा खीरों को आपको एक निश्चित दूरी में लगाना है, जितनी दूरी मैंने आपको सिफारिश की है उतनी दूरी में लगाना है। खीरों को यदि आप पास पास लगा देंगे तो खीरों के पौधों में ही आपस में कंपटीशन होने लगता है न्यूट्रिशन और पानी के लिए, जिस कारण से खीरों में कड़वापन आता है। इसके अलावा यदि तापमान अधिक हो जाए तो भी खीरों में कड़वापन देखा गया है। यदि तापमान अधिक हो तो आप पौधों नियमित सिंचाई करें। दोस्तों, खीरे में जो कड़वापन आता है इसकी रोकथाम के लिए आपको चाहिए कि आप आवश्यक रूप से ऑर्गेनिक खाद का अधिक से अधिक उपयोग करें, वर्मी कंपोस्ट का उपयोग करें, आप अपने खेतों में गोबर की सड़ी हुई खाद का उपयोग करें। टपक सिंचाई पद्धति यदि आप अपने खेतों में लगाएंगे तो उसकी लागत की यदि बात की जाए तो आपको प्रति हेक्टेयर कर, करीब सवा लाख रुपए से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक की लागत आ सकती है। और यदि साथ ही साथ आप अपने खेतों में मल्च लगाएंगे, ये जो आप देख रहे हैं सिल्वर पॉलीथीन मल्च, ये लगाएंगे तो आपको प्रति हेक्टेयर करीब पंद्रह से बीस हज़ार अतिरिक्त खर्चा आ सकता है। दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं कि हमें खीरे की खेती को ओपन फील्ड यानी कि खुले में करना चाहिए या फिर ग्रीन हाउस कंडीशन में करना चाहिए। यदि आप खीरे की बुआई जनवरी से लेकर अप्रैल माह के मध्य कर रहे हैं तो आपको चाहिए कि आप खीरे की खेती को ग्रीन हाउस के अंदर करें। यदि आप खीरे की खेती बरसात में कर रहे हैं, जून जुलाई में कर रहे हैं, तो आप खीरे की खेती को ओपन फील्ड कंडीशन में यानी कि खुले खेत में कर सकते हैं। दोस्तों, खीरे की तोड़ाई आप समय समय पर करते रहें। किसी भी खीरे को पौधे में पकने ना दे, नहीं तो पौधे से वो न्यूट्रिएंट को लेगा और पौधों को कमज़ोर बनाएगा।